हेलो दोस्तों, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो सर्दियों के मौसम में ज़्यादातर लोग सब्ज़ियाँ खा खा के बोर हो जाते हैं। तो चलिए एक बहुत ही अच्छी सी दाल तड़का की रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। एक कटोरी के लिए मैंने मूंग दाल, इसे मैंने एक घंटे के लिए भिगो लिया था। तो भिगोने के बाद में ये बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी है। तो इसको हमने गर्म पानी रख दिया है और खुले में ही बनाएँगे, इसको कुकर वगैरह में नहीं बनाएँगे। तो इसमें मैंने गर्म पानी ले लिया है और गर्म पानी में अच्छे तरीके से इसे तीन से चार पानी धोने के बाद में हमने रख दिया है। और इसमें एक उबाल आने के बाद में ये हमने इसके ऊपर का जितना भी फ्रॉथ है, झाग है, इसे निकाल देंगे। और इसी में साथ ही मैंने डाल दी है एक हरी मिर्ची। तो हरी मिर्ची भी मैंने उबलने के टाइम में निकाल डाल दी है। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा मेरे चैनल, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। तो चलिए, ये बहुत अच्छे से दाल हमारी गल गई है। तो ये देखिए बहुत अच्छे से हमारी दाल सॉफ्ट हो गई है। इसे हमने ढक के पकने के लिए रख दिया है और ये देखिए अब इसको हम और पकने देंगे। तो इसके लिए अब बनाते हैं एक बढ़िया सा तड़का। तो हाँ जी, दाल तड़का है तो तड़का तो लगना ही चाहिए। तो एक पहला हम तड़का लगाएँगे, तड़के हमें दो बार लगाना है। तो इसमें मैंने लहसुन अदरक का पेस्ट भी डाला है क्योंकि इसमें लहसुन का बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। तो ये मैंने कूट के ले लिया है और इसको अच्छी तरीके से ब्राउन करना है हमें लहसुन को, तभी इसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और एक हरी मिर्ची मैंने स्लिट करके डाल दी है। तो अब डालेंगे हम इसमें प्याज। तो प्याज भी अच्छी तरीके से हमें भून लेने हैं और जब तक ये भुनेंगे उसके बाद में ही हमें इसमें ऐड करना है टमाटर। तो हाँ जी, इसमें हम डालेंगे टमाटर भी और टमाटर डाला है तो हल्का सा नमक भी डालना बनता ही है। तो इसमें अब हम डालेंगे नमक। तो दो जगह हमने नमक डाला है उबलने के टाइम पे भी और इस टाइम पे भी। तो चलिए इसको बहुत अच्छे से हमने पका लिया है। मसाले अब डाल देते हैं ड्राई मसाले। तो इसमें सिर्फ हल्दी जाएगी और इसमें जाएगा सिर्फ लाल मिर्ची का पाउडर। तो ये बहुत अच्छे से टमाटर हमारे सॉफ्ट हो गए हैं। तो चलिए अब इसमें ऐड कर देते हैं ये उबली हुई दाल। ये बहुत ही टेस्टी दाल बन के तैयार होती है। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको मज़ा आ जाएगा। आप इसे रोटी के साथ खाइए, चावल के साथ खाइए या फिर स्टीम राइस के साथ खाइए, बहुत अच्छे लगते हैं। जैसे मर्ज़ी आपका मन करे वैसे खा सकते हैं दाल तड़का को। और इसके साथ ही अब मैं बनाऊंगी इसके लिए बहुत अच्छा सा एक तड़का। तो पहले इसमें डाल देते खूब सारा हरा धनिया और इसमें एक अच्छा सा उबाल आने देते हैं तड़का आने के बाद में। तो एक और तड़का लगाने के लिए मैंने ले लिया है एक सॉस पैन। इसमें मैं लगाऊंगी तड़का। तो ये तड़का पैन में मैंने डाल दिया है जीरा और डाल दी है इसमें हींग। तो हाँ जी, इसमें हींग का और लहसुन का बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। अब इसमें डाल दूँगी मैं देगी मिर्च। तो ये भी अच्छी तरीके से दाल का तड़का हमारा बनके हो गया है तैयार। तो इस तरीके से अगर आप दाल बनाएंगे तो बहुत ही अच्छी लगती है। Thank you so much, आपने मेरी वीडियो को पूरा देखा होगा। Thank you so much, आपका इसी तरीके से साथ बना रहे।